भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच धर्मशाला में खेला जा रहा सीरीज का अंतिम मैच अब रोमांचक मोड़ में पहुंच चुका है। पहले दिन जहां टीम इंडिया ने ऑस्ट्रेलिया को कुलदीप यादव की घातक गेंदबाजी के दम पर 300 रनों पर समेट दिया था, वहीं दूसरे दिन ऑस्ट्रेलिया ने पलटवार करते हुए स्पिनर नैथन लियोन की शानदार गेंदबाजी के चलते टीम इंडिया के 248 रन पर छह विकेट झटक लिए। टीम इंडिया फिलहाल ऑस्ट्रेलिया से मात्र बावन रन पीछे है। दिल का खेल खत्म होने तक ऋद्धिमान साहा 10 रन और रवींद्र जडेजा 16 रन बनाकर नाबाद रहे। इससे पहले अच्छी फॉर्म में चल रहे लोकेश राहुल 60 और भरोसेमंद चेतेश्वर पुजारा के सत्तावन रनों की बदौलत भारत बेहतर स्थिति में पहुंच चुका था, लेकिन इसके बाद लियोन का जादू चला और भारत ने तीसरे सत्र के शुरू में दो विकेट गंवा दिए और इसके बाद भी स्थिति नहीं संभली। वहीं अब कल मैच का तीसरा दिन रहेगा और टीम इंडिया बढ़त बनाने की कोशिश में रहेगी। वैसे आज के दिन नैथन लियोन ने चार विकेट तो जोश हैजलवुड और पैट कमिंस ने एक एक विकेट झटके। आपको बता दें कि चार मैचों की सीरीज में भारत और ऑस्ट्रेलिया एक एक मैच जीत चुके हैं, जबकि एक मैच ड्रॉ रहा था। तीसरे दिन का खेल मैच के परिणाम के लिहाज से अहम रहेगा। देखने वाली बात होगी कि टीम इंडिया बढ़त बना पाती है या नहीं। देखते रहिए DB Live.